हेलो फ्रेंड्स, अगर आप जॉब सर्च कर रहे हो तो आज की डेट में LinkedIn एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप अच्छी जॉब्स अप्लाई कर सकते हो। जो टॉप कंपनीज के रिक्रूटर्स हैं वो भी LinkedIn को यूज करते हैं ताकि अच्छे पोटेंशियल कैंडिडेट्स को वो हायर कर सके। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप LinkedIn प्लेटफॉर्म को अच्छे से यूज कर सकते हो, क्या-क्या आपको अपनी प्रोफाइल में चेंजेस करने हैं जिसके थ्रू आपको जॉब मिलने की प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी जितनी भी स्किल बेस्ड वीडियोस है, टेक्निकल वीडियोस है, करियर ग्रोथ की वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहे। एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है SkillBuzz ऑफिशियल, जहां पे हम अपडेट्स करते रहते हैं, तो यहां पे भी आप फॉलो कर सकते हो। अब मैं आपसे बात करता हूं, सबसे पहले अगर आपको LinkedIn के बारे में नहीं पता है तो LinkedIn पर जाके अपनी प्रोफाइल बना लो। एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप top companies, top HR, top CEOs, top founders से कनेक्ट हो सकते हो और अपनी कंपनी से अप्लाई कर सकते हो जहां पे आप जाना चाहते हो। अब प्रोफाइल बनाने के बाद सबसे ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि हमारी प्रोफाइल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होनी चाहिए एंड अपडेटेड प्रोफाइल होनी चाहिए। जैसे सैंपल के लिए अगर मैं अपने राइट हैंड साइड में बात करूं तो मैंने आपको प्रोफाइल दिखाई है, जहां पे अगर आप देखोगे आपकी जो पिक्चर है बिल्कुल एक फॉर्मल पिक्चर होनी चाहिए, फॉर्मल क्लोज में बैकग्राउंड आपका क्लीन होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए बैकग्राउंड बहुत ज्यादा ब्राइट है या बहुत ज्यादा डिस्टर्बिंग है, तो एकदम नीट एंड क्लीन पिक्चर होनी चाहिए। उसके साथ आपका एकदम फुल नेम होना चाहिए, करंटली आप क्या करते हो एकदम सही से पिन पॉइंट होना चाहिए। उसके साथ साथ आपका अबाउट सेक्शन में ऐसा नहीं होना चाहिए एक या दो लाइन लिखी हुई है, डिटेल आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन देनी है, क्या आपका जॉब रोल है। इसके बाद नीचे आपके पास ऑप्शंस होते हैं, आपने कौन-कौन सी कंपनीज में काम किया हुआ है, क्या वर्क एक्सपीरियंस है, कौन से कॉलेज से हो, क्या स्किल सेट है, सारी चीजें बिल्कुल अपडेटेड होनी चाहिए, टू द पॉइंट होनी चाहिए एंड आपकी इंफॉर्मेशन से रिक्रूटर को आइडिया लग जाना चाहिए कि आपका क्या पोटेंशियल है। तो सबसे पहली चीज हमारा ये है कि हमारी LinkedIn प्रोफाइल को आज ही हम लोग अपडेट करेंगे, सारी की सारी जो बेकार की चीजें उनको हटा के एकदम प्रोफेशनल इसको बनाएंगे। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं get a referral from someone, अगर आप LinkedIn में देखोगे ऊपर जॉब्स का ऑप्शन होता है, तो जब आप जॉब्स के ऑप्शन में जाते हो तो जो बड़े-बड़े रिक्रूटर्स है वो भी ये कहते हैं कि हम ज्यादातर हायरिंग जो करते हैं वो हायरिंग हम बेस्ड ऑन रेफरल्स करते हैं, मतलब आपको किसी ने रेफर किया हुआ है। तो अगर आप किसी कंपनी में अप्लाई करना चाहते हो तो जब आप जॉब पे जाओगे तो यहां पे आपको सारी जॉब्स दिखने लगेंगी एंड किसी भी जॉब का आप डिस्क्रिप्शन देखोगे उसके सामने ऑप्शन होता है आस्क फॉर अ रेफरल। तो अगर भाई आपके कोई ऐसा नोन है जो उस कंपनी में काम करता है, या फिर आप LinkedIn के थ्रू ही किसी से नेटवर्किंग कर सकते हो जो उस कंपनी में काम करता है एंड वो आपका रेफरल दे दे उस कंपनी में एंड फिर आप अप्लाई करो तो आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। इसके पीछे रीजन ये है, जब बड़े-बड़े एचआर रिक्रूटर्स का इंटरव्यू लिया गया तो उन्होंने कहा कि जो ऑलरेडी कंपनी के लोग हैं जो काम कर रहे हैं वो जब किसी को रेफर करते हैं तो वो ज्यादा बेटर कैंडिडेट होता है एंड वो ज्यादा लंबे टाइम तक कंपनी में काम करता है। तो एक ट्रस्ट फैक्टर बिल्डअप हो जाता है जब कोई ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय होता है, तो इसीलिए रेफरल जब वो देता है तो जिसको वो रेफर करता है उसके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी भी इंक्रीज हो जाती है। तो इस चीज को आप ध्यान रख सकते हो एंड कोशिश करेंगे जब हम जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं that we are able to get a referral from someone. उसके बाद अगर मैं बात करूं fill out every part of the career interest section. आपको भाई करियर इंटरेस्ट सेक्शन का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे आपको पूरा डिटेल में फिल करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है actively looking for a job. तो एक्टिवली आप अप्लाई कर रहे हो, क्या क्या टाइटल्स के लिए अप्लाई कर रहे हो, कौन सी लोकेशन के लिए जाना चाहते हो, फुल टाइम जॉब करना चाहते हो, ये बिल्कुल आपका अपडेटेड होना चाहिए because recruiters इसको रीड आउट करते हैं। रिक्रूटर्स भाई कहते हैं कि हम आपके इंटरेस्ट देखना चाहते हैं, इस समय आप क्या प्लान आउट कर रहे हो, तो इसको कैजुअली ना लेके आप बिल्कुल इसको अपडेटेड रखोगे। जो जो आपका करियर इंटरेस्ट है, कौन सी फील्ड में जाना चाहते हो, किस टाइप की जॉब करना चाहते हो, एक्टिवली देख रहे हो या फिर नहीं देख रहे, वो सारी चीजें जब आपके अपडेटेड हो जाएंगी एंड रिक्रूटर्स को आइडिया लग जाएगा that you are open for a new job. इसके बाद अगर मैं आपसे बोलूं तो टर्न ऑन जॉब अलर्ट्स, भाई जॉब अलर्ट्स अपने क्रिएट कर लेना ताकि कभी भी कोई जॉब पोस्ट हो तो आपके पास बिल्कुल अलर्ट आ जाए, उसका नोटिफिकेशन आ जाए एंड आप उसको अप्लाई कर सको। तो जब आप देखोगे यहाँ पे जब आप जॉब टाइप सर्च करते हो तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है क्रिएट सर्च अलर्ट। तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हो कौन कौन सी जॉब के आपको अलर्ट चाहिए, किस टाइप की जॉब आप ढूंढ रहे हो। हो सकता है अभी अवेलेबल ना हो, लेकिन भाई हो सकता है दो हफ्ते बाद, एक हफ्ते बाद उस टाइप की जॉब आने वाली हो, तो आपको कैसे पता चलेगा? तो आप जब जॉब अलर्ट अपना क्रिएट कर लोगे तो you will get all the notification related to your interest. तो ये चीज इंपॉर्टेंट, इसको कर लेना ताकि आप बिल्कुल अपडेटेड रहो। इसके बाद अगर बात करें don't just copy your cover letter. बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे नेटवर्क में जब हम लोगों को ऐड करते हैं, हमारे कनेक्शन में टॉप एचआर कनेक्ट हो जाते हैं, टॉप सीईओज कनेक्ट हो जाते हैं, प्रेसिडेंट लेवल के लोग कनेक्ट हो जाते हैं, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि उनको डायरेक्ट हम लोग मैसेज कर दें। डायरेक्ट मैसेज करके हम उनको बोले कि हम आपकी कंपनी में एक्टिवली जॉब देख रहे हैं। तो जब भी आप किसी एम्प्लॉयर को डायरेक्ट मैसेज कर रहे हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए आपने एक सेट पैटर्न का मैसेज बना रखा है एंड वही आप सबको फॉरवर्ड कर रहे हो। या फिर बहुत बार ऐसा होता है LinkedIn ऑटोमेटेड अपना टेम्पलेट भी देता है, तो आप सोचोगे भाई टेम्पलेट तो तैयार है भेज देता हूं। तो ये चीज बिल्कुल भी मत करना। क्यों नहीं करनी है ये? क्योंकि भाई वो जो टॉप रिक्रूटर्स उनको आइडिया है, तो always have a personal message उनका, जिनको आप मैसेज करो उनका नाम लिखो, उनको शॉर्ट में चीजें बताओ, बहुत बड़े-बड़े चीजें मत लिखो, टू द पॉइंट लिखो, क्रक्स में लिखो क्या आपका स्ट्रेंथ एरियाज है, क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, किस टाइप के आप जॉब देख रहे हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपसे कवर लेटर मांगा जाए तो कंपनी स्पेसिफिक, जॉब स्पेसिफिक आपका कवर लेटर होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक कवर लेटर बना रखा है वही सारी कंपनियों में भेजे जा रहे हो, उसका कोई सेंस नहीं बनेगा। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो तो भाई सामने वाले रिक्रूटर को लगना चाहिए कि आप उस जॉब में इंटरेस्टेड हो। वो तभी पता चलेगा जब आपका कवर लेटर, आपके मैसेजेस, आपको जो अप्रोच है बिल्कुल कस्टमाइज्ड होगा उस कंपनी के लिए, ताकि उनको लगे कि आप भी उनके लिए एफर्ट्स कर रहे हो। इसके बाद अगर बात करें एम्फेसाइज your skills, बहुत सारे लोग जॉब टाइटल्स बार-बार चेंज करते रहते हैं, बट जॉब टाइटल से ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपना स्किल सेट। रिक्रूटर्स बहुत ज्यादा देखते हैं क्या आपका स्किल सेट है, तो आपकी प्रोफाइल में नीचे स्किल्स का ऑप्शन होता है, अगर आपके पास ऑलरेडी स्किल्स है तो उनको अपडेट करो, अगर आपके पास स्किल्स नहीं है तो उन स्किल्स को सीखना पड़ेगा एंड अपनी LinkedIn प्रोफाइल में अपडेट करोगे, उसके बाद आपकी प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी जॉब के लिए। एक बात ध्यान रखना, जितनी ज्यादा स्किल्स होंगी, जितनी बेटर स्किल्स होंगी, उतने ज्यादा चांसेस हैं। फॉर एग्जांपल आप फाइनेंस में जाना चाहते हो, आपने फाइनेंशियल मॉडलिंग का कोर्स कर लिया, कोई कोई आपने एडवांस एक्सेल का कोर्स कर लिया, तो रिक्रूटर को लगता है कि आपको पहले से नॉलेज है, आपको ट्रेनिंग ज्यादा नहीं देनी पड़ेगी, इसलिए वो आपको सेलेक्ट करने के चांसेस इंक्रीज कर देता है। तो इसीलिए जिस टाइप की जॉब में आप जाना चाहते हो, आप कोडिंग में जाना चाहते हो तो web development, Android app development सीख के जाओ, अपने LinkedIn प्रोफाइल में अपडेट करो, देन कंपनीज में अप्लाई करो। तो इससे क्या होगा, एक पॉजिटिव इंपैक्ट बनेगा, उनको भी पता चलेगा कि आप स्किल्ड हो एंड स्किल्ड लोगों की जरूरत हर किसी कंपनी को होती है। इसके बाद like, comment and share items. भाई LinkedIn भी अलग जो अदर सोशल प्लेटफॉर्म्स है उनकी तरह काम करता है। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि LinkedIn पे आप प्रोफाइल बना दो एंड आप कोई एक्टिविटी ना करो तो आपके पास जॉब ऑप्शन ज्यादा आएंगे। अगर आप रहना चाहते हो LinkedIn के टॉप रिजल्ट्स में, आपको चाहते हो कि आपको LinkedIn भी रेफर करें, तो जो भी LinkedIn पे पोस्ट आ रहे हैं उन पे आप लाइक करो, उन पे कमेंट्स करो, उन पे शेयर करो, ताकि LinkedIn को पता चले दैट आप LinkedIn के एक एक्टिव यूजर हो, आप LinkedIn के साथ काम करना चाहते हो, LinkedIn पे आपकी प्रेजेंस है। ऐसा नहीं होना चाहिए आपने अपनी प्रोफाइल बना ली, बस अब आप ऑनलाइन आ भी नहीं रहे हो, 10-10 दिन में एक बार चेक कर रहे हो, तो आप जो है एक एक्टिव यूजर नहीं कहलाओगे एंड LinkedIn आपके जो रिजल्ट्स है वो टॉप में नहीं दिखाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है डेली बेसिस पे, चाहे 5 से 10 मिनट, लेकिन ऑनलाइन जरूर आओ एंड जो इनके मेन मेन कमेंट्स आ रहे हैं, मेन मेन जो पोस्ट आते हैं उनको शेयर करो, नई नई जॉब्स को ट्रैक करो, ताकि LinkedIn समझ पाए कि आप इनके लॉयल और एक्टिव यूजर हो। तो I hope आपको ये सारे के सारे सजेशन हेल्पफुल लगे हैं। इन सजेशन को, सजेशन को इंप्लीमेंट करोगे तो डेफिनेटली आपकी जो प्रोबेबिलिटी है जॉब के लिए वो इंक्रीज हो जाएगी। अगर आपको चैनल का कंटेंट अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much, all the best, take care.